तो स्वागत भाई आप सभी लोगों को एक बार फिर से आपके अपने चैनल KPM Fantasy Expert पर और भाई आज की इस वीडियो में मैं आपकी इने कवर करने वाला हूँ जो आबुद आभी T10 लीग है उसका भाई आज के दिन का मतलब तीसरा मैच और वैसे आठवा मैच जो की खेला जा आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बैल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आगे आने वाली वीडियो जो नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें और अगर बात रहें डेटन टाइमिंग की तो 21 नूमबर यानि कि आज ही मैच खेला जाएगा टाइ आपको आजएगा और साथ ही दोनोग टीम की परफ़्ोर्मेंस की बात करे तो आप यहाँ पर देख सकते हो दोनोग टीम अपने दो-दो मैच खेल चुकियो और दोनोग टीम ने अपने दो-दो मैच आरहे हुए हैं यानि कि दोनोग टीम में मतलब मोमेंटम पाना चुए टेलीग्राम चैनल पर आपको फाइनल टीम मिलती है और फाइनल टीम देखो जिसे मैंने आपको बता रखा है फाइनल टीम में आपको काफी कुछ चेंजिस मिलते हैं आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर भाई मैंने Tom Morris को नहीं लिया काफी सारे लोगों ने Tom Morris को लिया था और यहाँ पर भाई मैंने पॉल डाला तो उसमें भी आप देख सकते हैं मतलब यूनिवर्सल पिक था वाई आप देखोगे उसका सेलेक्शन परसेंटेज तो 70-80 उसका सेलेक्शन परसेंट था और भाई देख सकते हैं अब मतलब पूरी तरह से फ्लोग हो गया तो यह फाइदा होता है टेलीग्राम चैनल जोइन करने का तो टेलीग्राम चैनल जोइन कर लो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और अगर भाई चांस लिंक वरका ना करे तो आप सीधर सर्च कर सकते हैं मोईन अली भाई जिरो रन बनाया, साथी बोलिंग इसने करवाई नहीं, समीच पटेल भाई एक विकेट फिर से निकाल ले गाया, साथी रन छही बनाया, लेकिन भाई विकेट निकाल के ले गाया, रोमन पोवल की बात करें तो लगातार दो मैच में काफी अची इससे पहले वाले मैच में 38 रन, इस मैच में 42 रन, तो आप देख सकते हैं काफी इंपोर्टेंट प्लेयर आपके लिए होने वाला है, रोत वाईटली की बात करें तो सिर्फ 4 रन बनाया, इसके लाब बात करें अबने मुथिन की तो भाई रन 0 बनाया, लेकिन विकेट एक निकाल ले गया, क्रिस जॉर्डन की बात करें तो लगातर दो मैच विकेट लेस गया है, उमार अली नहीं यहापर भाई 13 रन बनाये, इसके लाब भाई रेद एमरीट की बात करें तो दो विकेट निकाल ले गया है, और कल भाई जो मैच इंका खेल गया था, मैने किलियरल किलियरली बोला था कि रेदम एमरीट आपके लिए ग्रेंड लिक की सबसे बेस्ट पिक होने वाला मतलब परफॉर्मेंस आप यहां से देख सकते हो ठीक है जोश्वा लिटिल को भी एक विक्ट मिला इमरान ताहिर यूनिवर्सल पिक अगेन ब्रो मतलब लगातार यह हमारा मतलब जो प्लेयर आप पता है क्या है यहां पर देखो सब इमरान ताहिर का नाम सुनते इसको टीम में लेने की सुचेंगे लेकिन भाई मैं जा रहूं पिछ के हिसाब से यहां पर आप पिछ देखोगे तो आपको पता लगेगा पेसर्स को यहल पर तो स्पीनर्स का क्या काम तो इसलिए भाई मैंने आपर इमरान ताहिर को ड्रोप किया और विकिटलेस गया बंदा मतलब एक तरफा हमने काफी सारी बिल्कुल सिर्फ और सिर्फ इमरान ताहिर को ड्रोप करके विन कर ली अगर बात करें आपर बंगला टाइगर्स के लाश्ट मैस की प्लेंग लान प्लस परफोर्मेंस की तो आपर आप देख सकते हैं इनका टोप उटर पूरी तरह से मतलब आउट ओफ फोर्म चल रहा है इस मैच मेरे को लग रहा है कि आंदर फिलेचर जो टीम के कैप्टन सिर्फ 5 रन बना पाए अजरतुला जजाई बाई जो ताबट तोड ओड ओपन रहा है वो भी बाई 0 रन पर आउट होया विल जैक्स ने 6 रन बना है जोंसन चाल्स ने 5 रन बना है आपर नीची आके थोड़े रन बने बैनी ओल की बात करें तो इन्होंने 2 डाले आलंकि विकेट लेस गया और रन भी सिर्फ 3 रन बना इस रू उडाना ने बाई 21 रन बना है आलंकि विकेट लेस गया और जैम्स फोकनर बाई लास्ट मैच में एक विकेट और इस मैच में दो विकेट मतलब यहाँ पर टीम इनकी काफी अच्छे थोड़े से प्लेयर आउट फो में इसी वज़े से मतलब टीम थोड़ी पीछे लगी हुई है और बाई मेरे हिसाब से इस मैच को मतलब बंगला टाइगर से वो विन कर सकते हैं अगर बाई अच्छे अपने पोटेंशन पर खेलेंगे सारे प्लेयर यहाँ पर बात करते हैं बाई ड्रीम 11 की टीम की तो यहाँ पर बाई मैं आपको डेमो टीम देने वाला हूँ वाई ईजलतुला जयजाई काफी अच्छा option आप अगर ट्राइग करना चाहूँ कर सकते हो लेकिन वाई ओल्ड रूंडर section में मैं मतला जाता दे रहाँ तो तो मतलब फिर भी भाई मैंने पिक नहीं किया तो आप देख सकते हो मतलब प्रेडिक्शन किस लेवल की चल रही हमारे टेलिग्राम चैनल पर तो जैम्स फोगनर भाई हमार टीम में रहेंगे फियादर अप्लिकेशन पर आप ट्राइ कर Lए न जापर करिडिट इशू न ना हो अब कैप्टन वैसकेप्टन की बात करें तो देखो कैप्टन मैं आसे बना रहा हम भाई जेम्स फोगनर को और वोईस कैप्टन मैं बना रहा हूँ भाई रेवन पोवल को आप अगर चाहो ना तो मतलब देखो आपके पास काफी अच्छे उप्शन केनार लेवी से डूपलेसी से अंदर फिलेचर और यहां से भाई मोहिनली यह चारपाच उप्शन आपके पास ऐसे जिने आप एजली कैप्टन वोईस कैप्टन बना सकते हैं लेकिन भाई मैं जा रहा हूँ थोड़े रिस्क के साथ जेम्स होगनर हमारे कैप्टन होगे और वोईस कैप्टन भाई रोमन पोवल होने वाले बाकी जो फाइनल कैप्टन वो इस कैप्टन है वो मैं प्लेइंग 11 आने के बाद टोस होने के बाद आपको टेलीग्राम चैनल पर बता दूँगा तो टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके जोइन कर लेना और यह वाई हमारी ओल्मोस्ट फाइनल टीम है आप इस टीम के साथ अपने कोंटेस्ट जोइन कर सकते हो तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही था मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तिल देन टेक कियर बाई बाई